बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट करने वाले हैं ca new course के रिगार्डिंग में। आज आफ्टरनून में मैंने जैसे ही अपडेट किया, इसके बाद से मेरे पास हजारों मैसेज इंस्टाग्राम व्हाट्सएप पे आ चुका है ca new course के बारे में। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिए, आप सारे स्टूडेंट्स का डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर मैं सारे स्टूडेंट्स का रिप्लाई करने लगूँ सोशल मीडिया पे तो 24 घंटा भी कम पड़ जाएगा मेरे लिए। जिन स्टूडेंट्स को कोई भी अपडेट नहीं देखना, सिंपल सा बात है, वीडियो को यहीं से स्किप कर दीजिए। स्टूडेंट्स आपके लिए 24 आवर्स वर्क करता रहता हूं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, लाइक टारगेट 500। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ स्टूडेंट्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ca new course के रिगार्डिंग में या सीए रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले chartered studies ही अपडेट करता है, तो प्लीज़ स्टूडेंट्स सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अब ध्यान से बातें को सुन लेना। CA intermediate and CA final November 23 के स्टूडेंट, चाहे आप लोग ग्रुप 1 का एग्जाम दे रहे हो या ग्रुप 2 का एग्जाम दे रहे हो या बोथ ग्रुप का एग्जाम दे रहे हो, सीए इंटरमीडिएट या सीए फाइनल का, आपका एग्जाम नवंबर 23 में करेंट कोर्स में ही होगा। आपको अभी से लेकर के एक मंथ तक आपको इसके बारे में नहीं सोचना न्यू कोर्स आएगा तो क्या होगा। जो ग्रुप पास होगा उसको पास माना जाएगा, जो ग्रुप में पास नहीं करोगे उस ग्रुप का एग्जाम देना होगा। सिंपल सा बात है। जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता आप लोग करेंट कोर्स में पढ़ाई करोगे और करेंट कोर्स में ही एग्जाम हो रहा है CA intermediate and CA final का। और जो ग्रुप पास कर जाओगे उसको पास माना जाएगा, जो पास नहीं करोगे मई 24 में सिर्फ उसी ग्रुप का एग्जाम दोगे। कैसे क्या एग्जाम्पशन मिलेगा वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में लिखा होगा स्टूडेंट्स। तो जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आएगा कोई आपको नहीं बता सकता। और ca foundation December 23 के स्टूडेंट्स प्लीज आप लोग करेंट कोर्स में पढ़ाई करें। रजिस्ट्रेशन कर लिए तो अच्छी बात है, नहीं किए तो 1 जुलाई आखिरी डेट है, जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन कीजिए। और रजिस्ट्रेशन कैसे करना मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। रजिस्ट्रेशन हो चुका है, अगर आप पीडीएफ से पढ़ पा रहे हैं तो अच्छा बात है, नहीं पढ़ पा रहे हो तो प्लीज आप लोग book order कर लीजिए। बहुत ही कम चांस है कि दिसंबर 23 में न्यू कोर्स एप्लीकेबल हो जाए, तो आप लोग करेंट कोर्स में ही पढ़ाई करें। जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आएगा आपका डाउट क्लियर नहीं होगा। बेटर है कि करेंट कोर्स में पढ़ाई को रखे। ca foundation December 23 के स्टूडेंट्स, आज मैंने अपडेट किया था, पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि इस मंथ के लास्ट तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ सकता है, बट कुछ इशू के कारण 15 जून तक मीटिंग को स्थगित कर दिया गया है। स्टूडेंट्स ये स्क्रीनशॉट मेरे पास शेयर कर रहे हैं सीए प्रवीण शर्मा सर का, और मुझे बोल रहे थे कि प्रवीण शर्मा सर का है कि मई 24 से न्यू कोर्स एप्लीकेबल नहीं होगा। तो सर का कहना है कि ca new course नहीं भी हो सकता मई 24 से एप्लीकेबल। और साथ में सारे स्टूडेंट से यही बोले हैं कि आप लोग करेंट कोर्स में पढ़ाई करें, अच्छा रहेगा। कुछ नया इशू आ गया है फिर से न्यू कोर्स में। With due respect to Praveen Sharma sir, अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है स्टूडेंट्स, तो आप लोग को ऑफिशियल नोटिफिकेशन का वेट करना होगा। 15 से 20 जून के आसपास आप लोगों को पता चल जाना चाहिए कि मई 24 से एप्लीकेबल होगा या नहीं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसके आसपास जरूर देखने को मिल जाएगा। मुझे ऐसा लगता है जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता तब तक कुछ कहा नहीं जा सकता है। और मुझे ऐसा लगता है 1 जुलाई से पहले तक अगर ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है तो चांसेस बन जाता है, ज्यादा चांसेस कि मई 24 से एप्लीकेबल हो जाए। जैसे ही 1 जुलाई पार होगा तो चांसेस खत्म हो जाएगा, बहुत कम चांस रहेगा। तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा है जो लोग भी डायरेक्ट एंट्री रूट से मई 24 में सीए इंटरमीडिएट का एग्जाम देना चाहते हैं। अब ध्यान से बातें को सुन लेना। सबसे पहला काम ये करोगे कि आप लोग डायरेक्ट एंट्री से रजिस्ट्रेशन करो, रजिस्ट्रेशन में वेट ना करो। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको 15-15 दिन का IT और ओसी कोर्स होता है, या तो पहले IT कर लो या तो पहले ओसी कर लो, ये दोनों कोर्स को कंप्लीट करके रखो। आप रजिस्ट्रेशन करोगे, 15-15 दिन का IT OC course करोगे, तब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा। और साथ में अपना स्टडी को कंटिन्यू रखना, ऐसा नहीं कि स्टडी करना ही नहीं। ये सब करने में 30 से 40 दिन लग सकता है आप लोगों को। मान लेते हैं अगर न्यू कोर्स आ जाएगा तो न्यू कोर्स में एग्जाम दे दोगे, तब आपको आर्टिकलशिप नहीं करना पड़ेगा, ऐसा हो जाएगा। लेकिन इनकेस जो लोग अभी से डायरेक्ट एंट्री वाले आर्टिकलशिप कर रहे हैं तो प्लीज अपना आर्टिकलशिप को स्टॉप ना करें, आगे चल के बेनिफिट हो जाएगा। इतना परेशान होने का बात है नहीं। लेकिन जो लोग भी रजिस्ट्रेशन नहीं किए तो प्लीज रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, IT और ओसी कोर्स कंप्लीट कीजिए, उससे पहले ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और ऐसा स्टूडेंट ना सोचना कि आपका IT OC course अभी कंप्लीट हो जाएगा तो बाद में फिर से करना पड़ेगा, नहीं, ऐसा नहीं होता है। सीए कोर्स में एक ही बार आपको IT OC करना पड़ेगा, सो रिलैक्स रहो। I hope कि इस वीडियो से बहुत कुछ जानने को मिला हो। तो प्लीज स्टूडेंट्स, चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और आपके मन में जितना सारा डाउट हो प्लीज डाउट पूछिए कमेंट बॉक्स में। अगर मैं डाउट का रिप्लाई नहीं कर पाता हूं तो नेक्स्ट वीडियो में ये डाउट को क्लियर कर दूंगा।